अपन ने प्रवचन की बात सुनी है कि प्रवचन किसे कहना? प्रकृष्ट वचनों को प्रवचन कहा गया। लेकिन प्रवचन में क्या-क्या चीज आती है इसे समझने की बात है, क्योंकि वात्सल्य की बात है। वात्सल्य किन पर हो? द्वासांग वाणी, आप्त, आगम, पदार्थ, रत्नत्रय, सिद्धांत, देशव्रती, महाव्रती जीव, असे सम्यक दृष्टि जीव और प्राणी मात्र, ये सब प्रवचन के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि सबका वर्णन प्रवचन में है। और इनके प्रति जो वात्सल्य है वह प्रवचन वात्सल्य कहलाता है। बंधुओं, वात्सल्य भाव जो है उसमें कृत्रिमता को कोई स्थान नहीं है। जिस प्रकार से नदी पर्वत से निकलती है और अपने स्वाभाविक रूप में बहती हुई समुद्र की तरफ चली जाती है, उसका एक कारण है, क्योंकि पानी का बहना स्वभाव तो है ही, लेकिन नदी निम्नगा होती है, जहां उसे ढाल मिलता है उस तरफ पानी नदी का बहता हुआ चला जाता है और निम्न स्थान में जाकर के समुद्र में मिल जाता है। यहाँ नदी का उदाहरण इतने इस अर्थ में लेना है, नदी का प्रवाह सतत निरंतर होता है, कहीं रुकता नहीं है। वैसे तो प्रेम शब्द का प्रयोग भी किया जाता है, स्नेह शब्द का भी प्रयोग किया जाता है, ममता भी की जाती है, लेकिन इन सब में जो वात्सल्य में विशेषता है वो इन सब शब्दों में विशेषता नहीं। प्रार्थना करें तो अपने से जो गुणों में श्रेष्ठ हैं भगवान के सामने चले जाएं, उनके सामने प्रार्थना करते हैं। प्रेम समान स्तर पर होता है, लेकिन वात्सल्य के लिए, वात्सल्य के लिए कोई स्तर नहीं होता। वो सबके प्रति एक सरीका प्रवाहमान होता है। हम तो कहा करते हैं वात्सल्य बहता हुआ झरना है।